तो आगे दोस्तों आप लोग आईए फिर आप लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों दूर्षदर्शन नेश्टल लेवल निश्नल टीवी विद जिसको बूलते हैं और उस पर फिर से प्रसारण सुरू होने वाला है दोस्तों रामायन का सीरियल रामायन जिसके ब सारुखान के और इसी की बड़ोलत सारुखान को फिल्मों में ओफर मिले थे और चोठी सीरियल है व्योंकेस बक्सी जो जासूशी के उपर आधारी थे जिसमें रजट कपूर जी एक्टिंग किया करते थे और बहुत ही फैमस हुआ करती थी चारो हर एक की फैवरेट सीरियल और इसी को मद्य नजर ध्यान रखते हुए लोग डाउन को ध्यान में रखते हुए भारा सरकार ने चारो सीरियल फिर से टीवी पर दूर्दरशन नेशनल टीवी पर बताने का प्रोग्राम बनाया है और इसके लिए बता इसके लिए उफेशली न्यूज भी जारी कर दिय है कि इस समय आएगा तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि यह कब आप देख सकते हो लेकिन उसे पहले बता दू चैनल पर पहली बार आयो तो सब्सक्राइब बटन दबा कर गंटी वाला बटन जरू दबा दो जिससे की बरती के विग्यापर और लेटेस्ट अबडेट आप खुद प्रकास जावरेकर जी आप जानते ही हैं मंतरी हैं भारत सरकार में इन्हों ने खुद आके ट्वीटर पर बताया है कि डीडी नेशनल पर सवेरे नौ बजे और राट को नौ बजे रामायर सेरियल को प्रकासित किया जाएगा और डीडी भारती चैनल पर रसंग की डीडी भारती है उस पे दूपहर को 12 बजए और साम को साथ बजे महाभारत से रियल आएगी तो दोस्तों इसको जारा से जारा सब दोस्तों को बताना वह रोको रोको अभी नीचे और भी है यह तो एक दो सेरियल है रामायर और महाभारत इंका प्रसारण लेकिन कई लोग उन लोगों को डीडी नेशनल डीडी चैनल मलब डीडी में जितने भी चैनल साते हैं वो सारे के सारे बताना कंपल सरी है अगर वह नहीं बताते तो आप कंप्लेंग कर सकते हैं और कंप्लेंग करने के साथ ही आपके ऑपरेटर आपको उसको बताना लग जाएंगे आपके अर सारुक खान का फोटो और यह सरकस का सिंबॉल और यह प्रकासित होगा दोस्तों प्रदस्तित यह होगा प्रसारित इसका टाइम दिया है इस्टेट हॉम सरकस टीवी सीरीज नाइट एट आट पीम तो 28 तारीको रात आट बजे यह प्रकासित किया जाएगा दोस्तों प्रसारित किया जाएगा रात को आट बजे दूरदसन पर सारुक खान की सरकस और चोथा सीरियल बार करते हैं व्योंक्योस बक्सी जो रजट कपूर की थी रजट कपूर जी के असिस्टेंट रहते थे इस सीरियल में यह असिस्टेंट और रजट कपूर है व्योंक्योस बक्सी तो इसका प्रसारान टाइम है दोस्तों सवेरे 11 बजे 20 तारीको सवेरे 11 बजे यह प्रकासित किया जाएगा डीडी नेशनल पर डीडी नेशनल नहीं करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो जाहें दोस्तों